राम, वंदे मातरम। उम्मीद करता हूँ सभी लोग बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। और जैसा कि हम लोग लगातार प्रकृति और प्राकृतिक चीज़ों का जो है प्रचार प्रसार करने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को बार बार उनके जो भी प्रभाव हैं, जो एकदम चमत्कारिक रोल निभाते हैं, वो लोगों तक बताने और पहुंचाने का प्रयास जगह जगह जा कर के कर रहे हैं हम लोग। और प्रकृति के करीब रहते हुए ये हमारे बड़े भैया सुरेश मिश्रा जी ना, ये भी प्रकृति के बहुत बड़े खोजी हैं और बहुत बड़े रिसर्चर हैं। और देखिए आज ईश्वरीय कृपा से एक ऐसा जो है अद्भुत अनोखा ज्ञान आप लोगों तक जो है पहुंचाने जा रहे हैं हम लोग, कि जिसको मुंह में कीड़े हो जाएं, मतलब दांतों में ना, तमाम प्रकार की, जैसे जिसको उदर रोग ज़्यादा हो या कई तरीके के रोगों के कारण जो है, जो हमारे दांत होते हैं उनमें कीड़े लग जाते हैं।
दतुइन।
और एक समस्या जिसको दांतों में ठंडे गर्म पानी, मतलब जो कुछ भी खाए और असहनीय पीड़ा हो, किसी भी दवा से ठीक ना हो रहा हो, किसी मतलब किसी भी दवा से, दांतों को कीड़ों की कोई ऐसी दवा नहीं आती जो ठीक कर दे संपूर्ण रूप से। यही है प्रकृति, यही माता हमारी है जिनके अंदर ये क्षमता है हमें रक्षण करने की। करना क्या है कि आप ये फल फूल देखिए, ये है, नाम इनका क्या है, जैसे मकोई नाम होता है ना, मकोई की जगह ये मकोई नहीं है, ये ये भटोई, इनका नाम है भटोई ना।
भटोई।
तो क्या करना है कि आप इनके पत्ते ले लीजिए, इनके थोड़े से पत्ते ले लीजिए दस पंद्रह, और इसको पानी में उबालिए, दो ग्लास पानी में उबालिए, आधा ग्लास बचे तो उसी पानी से आप कुल्ला करना शुरू करिए। मुंह में पाँच सात मिनट लेके खूब घुमाते रहिए, घुमाते रहिए, घुमाते रहिए। जिस दांत में कीड़े लगे हैं जीभ की मदद से वहां लगाते रहिए। मात्र एक से हफ्ते से दस दिन के उपचार में आपके मुख में जो ठंडा गर्म पानी लगने की समस्या है, ये जो बात मैं बता रहा हूँ ये ऐसे नहीं कि कहीं पढ़ लिया और बता दिया, उस तरीके का काम हम लोग नहीं करते हैं। जो अनुभव के द्वारा प्रैक्टिकलिटी में जो एकदम खरा उतरता है वही आप लोगों तक पहुंचाते हैं, ताकि जब आप करें तो वही प्रभाव मिले जो बताया जा रहा है। तो बस इनके पत्ते का काढ़ा बनाइए और उसको मुंह में लेकर के घुमाइए अच्छी प्रकार से। हफ्ते दस दिन में पूरे कीड़े समाप्त हो जाएंगे, मुंह के जो दांतों में कीड़े लगे हैं समाप्त हो जाएंगे, और जो ठंडे गर्म पानी लगने वाली समस्या है ये जड़ मूल सहित एकदम समाप्त हो जाएगी। इतना बड़ा प्रकृति का चमत्कार जो करोड़ों रुपए के रिसर्च में और फैक्ट्रियों में नहीं बन पाए। तो प्रकृति के साथ जुड़िए, प्रकृति के साथ चलिए। प्रकृति ही जीवन है और जीवन ही प्रकृति है। जब इसका मिलान कर देंगे इसके साथ में तो जो वो कमी है ना वो रिपेयर हो जाएगी। जब प्रकृति से दूर हटते हैं तो जीवन से दूर हटते हैं।
जय।
बाकी जो है भाई साहब का बहुत बड़ा शोध है, कभी इनके हम आपका जो है शोधशाला दिखाएंगे कि कैसे कैसे अद्भुत हथियार, कैसे कैसे चीज़ें इन्होंने बना रखी हैं। और ये जो उपवन है, यहाँ बहुत सारी तरह तरह की औषधियाँ हैं और उनका जो है रोपण भी ये करते रहते हैं। और हम लोग इसी प्रकार से प्रयास कर रहे हैं कि आप लोगों तक ये सब जानकारियाँ पहुँचें, आप लोग प्रकृति के साथ जुड़ें, इनका महत्व समझें और लोगों तक पहुँचाएँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। ये हर जगह आपको मिल जाएंगी, हर गांव में मिल जाएंगी, बस लोगों को बताने और पहचान कराने की ज़रूरत है। जय सिया राम, वंदे मातरम।